अगर आप भी बलगम या कफ की समस्या से परेशान हैं ना दोस्तों, तो सिर्फ 3 दिन ले लेना। 3 दिन में ही अगर बलगम छाती में जमा है, फेफड़ों में जमा है या गले में जमा है, पूरा बाहर हो जाएगा दोस्तों। जब बलगम हमारी चेस्ट में या गले में, फेफड़ों में जमा रहता है ना, तो हम बार-बार बीमार पड़ते हैं इस समस्या के कारण। यहाँ तक कि सर्दी, जुकाम, इन्फेक्शन, एलर्जी वगैरह भी होने लग जाती है बार-बार। जैसे ही हल्का सा मौसम चेंज हुआ और हम बीमार होना शुरू हो जाते हैं। तो ये सारी समस्याएं होती हैं जो अंदर हमारे कफ जमा हुआ है ना, उसके कारण बार-बार बीमार होते हैं। तो उससे छुटकारा पाने के लिए और दोबारा कभी भी कफ ना बने, ना जमे, उसके लिए एकदम ही बेहतरीन सा रामबाण उपाय आपको बता रही हूँ। अगर आप भी बलगम की समस्या से परेशान हैं ना, तो ये आजमा लेना, आप खुद बताएंगे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। तो उसके लिए हमने यहाँ पे कुछ तुलसी की पत्तियाँ ली हैं और साथ में थोड़ी सी अदरक ली है। तो आपको भी जो चीज़ें मैं इसमें डालनी बताऊंगी ना, वो ही आपको लेनी है। और सारी जो चीज़ें हैं ना, वो ऐसी हैं दोस्तों कि आपके घर में आसानी से मिल जाएंगी और बेहद ही फ़ायदेमंद है। और नुस्खा ऐसा है जिस तरीके से आपको बताया जाएगा बनाना भी और लेना भी, आप उसी तरीके से सिर्फ 3 दिन लेके देखना, आपका पूरा सालों से जमा हुआ जो बलगम है ना, वो भी बाहर हो जाएगा। और इससे आपको कुछ भी नुकसान नहीं होने वाला है, क्योंकि चीज़ें ही हमने ऐसी ली हैं जो आपको फ़ायदा ही फ़ायदा देंगी। और क्वांटिटी पे आप खासकर ध्यान देना, तो वीडियो को आप पूरा देखना, इसको किस तरीके से बनाएंगे और कितनी मात्रा में इसमें चीज़ें डालेंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें इसके अंदर हम और भी डालने वाले हैं। तो सबसे पहले आपको एक चाय बनाने वाला बर्तन ले लेना है, गैस के ऊपर रखेंगे और इसमें डालें आप 2 कप भरकर पानी, सिर्फ 2 कप पानी आपको डालना होगा। अच्छा, इस नुस्खे की एक खास बात ये भी है दोस्तों कि इसको आप एक बार बनाकर ही 3 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे आपको सिर्फ एक दिन के लिए ताज़ा बनाकर बनाना बता रही हूँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। संभव हो तो आप भी इसे ताज़ा बनाकर ही लेना, जिससे आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदे मिलेंगे। लेकिन अगर टाइम नहीं है तो एक बार बनाकर आप 3 दिन तक इस्तेमाल कर सकते हो। अब इसके अंदर डालेंगे यहाँ पे अदरक। अदरक आपको लेनी है आधा इंच से थोड़ी सी बड़ी, ये बहुत ज़्यादा पतली सी अदरक थी इसलिए मैंने यहाँ पे इसके टुकड़े किए हैं, तो आपको ज़्यादा दिख रहे होंगे, लेकिन एक बार के लिए आपको ज़्यादा लेने की ज़रूरत नहीं है। तो अदरक को धोकर अच्छे से साफ़ करके और फिर आप उसके टुकड़े काट के या ग्रेट करके इसके अंदर डालें इस तरीके से। और साथ में आपने जो तुलसी की पत्ती ली है ना, वो भी डालनी है यहाँ पे। तो सबसे पहले तुलसी की पत्तियों को भी धोकर साफ करें, क्योंकि इसके ऊपर भी बहुत सारे बारीक बारीक से कीड़े रहते हैं, धूल मिट्टी रहती है, तो उसको अच्छे से साफ कर ले, थोड़ी सी देर पानी में डालकर छोड़ दें। और फिर आप अगर बड़ी बड़ी पत्ती हैं तो 2 डाल लें, छोटी हैं तो 4-5 भी डाल सकते हो इसके अंदर। तो इस तरीके से आपको तुलसी की पत्ती डालनी है। अब अगली सामग्री जो मैं आपको दिखा रही हूँ ना दोस्तों, ये है हमारे पास तेज पत्ता। ज़रूर डालना है आपको, जिनको फेफड़ों में कफ जमा हुआ है ना उनको ये ज़रूर डालना है। सर्दी जुकाम है अकेला तो आप बाकी चीज़ों के साथ भी बनाकर ले सकते हो, लेकिन जहाँ पे कफ जमा हुआ है उसको निकालने के लिए आपको तेज पत्ता का इस्तेमाल ज़रूर करना है। एक छोटे साइज़ का तेज पत्ता ले लें, अगर बड़ा हो तो आप तोड़कर आधा ले सकते हो, क्योंकि बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है। छोटे साइज़ का है तो आप एक डाल सकते हो, नहीं तो तोड़कर आप इसे डाल ले। तेज पत्ता भी आपको पहले से धोकर अच्छे से साफ करके उसके बाद में ही डालना होगा। जैसे ही इसके अंदर उबाल आएगा, गैस का फ्लेम हम कम कर देंगे और जितनी भी चीज़ें इसके अंदर डालनी है वो एक एक करके हम इसके अंदर डालते जाएंगे। अब अगली चीज़ इसके अंदर हम डालेंगे यहाँ पे दोस्तों लौंग। लौंग आपको सिर्फ एक डालनी है, लेकिन ध्यान ये रखना, आप फूल देख रहे हैं ना इसके ऊपर, इस तरह की फूल वाली लौंग डालें इसके अंदर, बिना फूल वाली लौंग ना डालें। और एक या दो इसमें बस काली मिर्ची आप डाल सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं। तो ये जो है ना आपके कफ को भी साफ कर देगा पूरी तरह से और आपके पेट में गर्मी भी नहीं होने देगा, क्योंकि चीज़ें जो है ना हमने एकदम परफेक्ट लिमिट में डाली हैं सारी, तो आपको इससे फ़ायदे ही फ़ायदे मिलने वाले हैं। और अभी बारिश का मौसम है ना, तो ये आपकी इम्यूनिटी को भी मजबूत करता है दोस्तों, हर तरह से आपको फ़ायदा देने वाला है। ये सर्दी जुकाम से भी बचाता है और साथ के साथ जिनको कफ की समस्या है उनके लिए तो ये रामबाण है। तो यहाँ पे हमने इसके अंदर मीठा वगैरह बिल्कुल नहीं डाला है, सिर्फ इसको उबाल कर लेंगे जब तक कि ये 2 कप पानी हमने डाला था ना, 1 कप पानी बच जाए, बस इतना इसको उबाल कर लेना है। जैसे ही आपको लगेगा पानी की क्वांटिटी कम हो गई है तो गैस का फ्लेम आप बंद कर दें और उसके बाद में आपको जो है इसको गैस से नीचे उतार लेना है। नीचे उतारने के बाद में इसको रख कर ठंडा नहीं होने देंगे, तुरंत ही इसको हम छान कर लेंगे, क्योंकि जब तक हम इसे छानेंगे और बाकी की चीज़ें इसमें मिक्स करेंगे तो ये अपने आप थोड़ा सा जो है नॉर्मल टेम्परेचर पे आ जाएगा, इसलिए आप रख कर बहुत देर तक ठंडा ना करें। अब बात आती है इसमें मीठा डालने की दोस्तों, तो जहाँ पे सर्दी जुकाम और कफ की बात आती है ना, तो या तो आप इसके अंदर गुड़ वगैरह डालें या फिर जो शहद है ना, अगर घर में है तो ये डालें, ये सबसे बेस्ट है। ये जितना भी आपकी छाती में, फेफड़ों में बलगम जमा हुआ है, गले का इन्फेक्शन है, रामबाण होता है इन सभी समस्याओं के लिए, सर्दी जुकाम के लिए। तो आप एक चम्मच इसके अंदर, खासकर जिनको कफ जमा हुआ है उनको शहद ही मिक्स करना है, बेहद ही फायदेमंद होता है ये। तो एक चम्मच भरकर शहद डाल लें आप, अच्छे से मिक्स कर लें। और अब बात आती है इसको लेना कब है, तो एक तो आप इसे सुबह सुबह जब चाय का टाइम होता है ना, आप चाय पीते हैं, तो उसकी जगह पे आप ये बना कर लेना दोस्तों। जितना भी कफ जमा हुआ है आपको एक बार से ही फ़ायदा मिलेगा, कफ जो है तुरंत ही आपका निकलना शुरू हो जाएगा। इसको आप दिन में 2 बार ले सकते हो, सुबह और शाम को।
जैसे किसी को रात में नहीं लेना है तो कोई बात नहीं, आप सुबह जब चाय पीते हैं तब ले लें, लेकिन जिनको बहुत ज़्यादा कफ जमा हुआ है ना, वो 3 दिन तक इसे 2 बार बनाकर ले लें सुबह शाम। तो 3 दिन में तो आपका जो कफ की समस्या है ना, आप उससे छुटकारा पा लेंगे। और बात आती है दोबारा ना जमने देने की, तो आपको एक बात का ध्यान रखना है दोस्तों, जिनको कफ या बलगम की शिकायत होती है ना, हमेशा परेशान करता है, जम जाता है, तो एक तो ठंडी चीज़ों को आप अवॉइड करें, ज़्यादा ठंडी चीज़ें बिल्कुल ना खाएं, जैसे फ्रिज वगैरह से निकाल कर सीधा ही आप कुछ भी खा लेते हैं, नहीं थोड़ी देर बाहर रखें और फिर आप उसको खा सकते हैं इस तरीके से। दूसरा आपको क्या करना है, जब भी ऐसा लगे आपको हल्का फुल्का सा बलगम जम गया है, हो गया है, समस्या दे रहा है, तो आप 1-2 दिन ये बनाकर ले लें, आप देखेंगे आपको तुरंत फ़ायदा मिलेगा। तो ये था हमारा नुस्खा दोस्तों, जमे हुए बलगम को चाहे कितना भी पुराना हो तुरंत बाहर निकालने का। अगर आपको पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कमेंट, और चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।